नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का government education में। तो दोस्तों यहाँ पर हम हाँ मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का थर्ड पार्ट देखने वाले हैं, जो आपके मध्य प्रदेश में आने वाली परीक्षाएं हैं, जेल प्रहरी, MP POLICE कांस्टेबल और आने वाले टाइम में जैसे कि MPSI, labour inspector, group five और जिनमें मध्य प्रदेश की जीके पूछी जाती है, तो उन सभी के लिए आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। तो टेस्ट की तरह दीजिएगा, ओके। और यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको बता देना चाहूँगा कि आपके पास सिर्फ तीन महीने तीन मंथ हैं और इन तीन मंथों में आपको अच्छी सी प्रिपरेशन करना है, साथ में आपको फिजिकल भी करते रहना है। फिजिकल जो है वो बाद में ही होगा, पहले नहीं होना है, तो ये भी आपको बात ध्यान में रखना है। आपको करीबन दो महीने तो मिल ही जाएंगे, तो अभी से थोड़ा थोड़ा करके नहीं, आप साथ में करते रहिएगा। और देखिए बाकी जो न्यूज़ हैं, न्यूज़ पेपर में आपको कटिंग या वैसी चीज़ें मिलती हैं, तो उन सब पे आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, आप अपनी पढ़ाई पे फोकस कीजिएगा। दोबारा शायद आपको ये मौका ना मिले, पता नहीं कब क्या सरकार जो है वो भर्ती निकालेगी। तो सरकार को जो करना रहेगा वो तो करेगी ही। आप अगर आप कुछ भी करते हो, देखिए कुछ लोगों की एज तो काफ़ी निकल गई होगी, तो उसके लिए अभी कुछ मुश्किल है कि वो एज रिलैक्सेशन दें आने वाले टाइम में या एज बढ़ाएं, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा। और अगर ऐसा होता है तो शामिल हो जाएंगे, बट मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। तो अपनी पढ़ाई और बाकी अपने आगे वाला कैरियर है तो उस पर ध्यान दीजिएगा। ओके, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने विश्व धरोहर स्थल हैं? दो, तीन, चार, पाँच। तो मध्य प्रदेश में जो है वो तीन ही जो है वो विश्व धरोहर है, जिसको यूनेस्को में हम कहते हैं कि शामिल किया गया है। पहला जो है वो खजुराहो के मंदिर हैं, जिसे जो है वो 1986 में जो है वो शामिल किया गया था। उसके बाद जो है हम सांची की बात करेंगे। सांची को जो है वो 1989 में शामिल किया गया था विश्व धरोहर, यूनेस्को की विश्व धरोहर शामिल में। और भीम बेटकाएँ जो है वो 2003 में इसको शामिल किया गया था। खजुराहो जो है वो छतरपुर जिले में पड़ता है और सांची और भीमबेटका जो है वो ये रायसेन जिले में पड़ती हैं। तो जिले भी आपको याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि होशंगाबाद का कारखाना, कागज़ जो कारखाना है ए, किस वर्ष में स्थापित किया गया था? और आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सिक्योरिटी पेपर मिल जो मध्य प्रदेश में स्थित है वो कौन से ज़िले में है, तो होशंगाबाद में है। इसकी जो स्थापना हुई थी, ऑप्शन है यहाँ पर उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ नब्बे। तो उन्नीस सौ सड़सठ में जो है वो इसको स्थापना हुई थी। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। होशंगाबाद की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डचेस फॉल है, रजत प्रपात है, बौरी अभ्यारण्य है, इंपॉर्टेंट है याद रखना है, बौरी अभ्यारण्य है, पांडव गुफाएं हैं, और जो पचमढ़ी जो है वो ये होशंगाबाद जिले में ही पड़ती है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर चिंताहरण गणेश मंदिर एवं श्री रानी सती दादी जी का मंदिर किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है आगर मालवा, इंदौर, ग्वालियर, रीवा। तो इसका आंसर हो जाएगा आगर मालवा में। ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्न में से किस जिले में मैंगनीज के बड़े भंडार पाए जाते हैं? ऑप्शन है जबलपुर, बैतूल, दतिया, बालाघाट। तो इसका आंसर हो जाएगा बालाघाट। बालाघाट को जो है वो मैंगनीज नगरी के नाम से भी हम जानते हैं, तो वहीं पर जो है वो मैंगनीज के बड़े भंडार पाए जाते हैं। वहाँ पर एक क्षेत्र और है मलाजखंड, जो कि तांबे के लिए जाना जाता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है निम्नलिखित जिलों में से कौन से जिले में चंबल नदी का उद्गम होता है? ऑप्शन है विदिशा, इंदौर, भोपाल, रायसेन। तो इसका आंसर हो जाएगा इंदौर जिले से निकलती है, और इंदौर जिले के कहाँ से? जानापावा पहाड़ी से। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। और चंबल नदी जो है वो मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, जिसकी लंबाई है 965 किलोमीटर। तो ये लेंथ भी आपको याद रखना है। ये जो है वो मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा बनाती है। यमुना के इटावा जो है वो वहाँ पर यमुना नदी है, तो उसी में जो है मिल जाती है ये चंबल नदी। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। मृदा अपरदन का जो सबसे ज़्यादा मृदा अपरदन जो करती है वो चंबल नदी करती है, जो मुरैना भिंड इलाका क्षेत्र है वहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में से किस में एक किला एवं संस्कृत शिलालेख के साथ गुफा मंदिर भी है? ऑप्शन है कान्हा बाघ अभ्यारण्य, पन्ना बाघ अभ्यारण्य, पेंच बाघ अभ्यारण्य, बाघ बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य। तो इसका आंसर हो जाएगा बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य में जो है ये एक किला और संस्कृत शिलालेख की गुफा के साथ मन, गुफा मंदिर भी स्थित है। बांधवगढ़ जो बाघ रिजर्व क्षेत्र जो है ये उमरिया कटनी में पड़ता है। ओके, उमरिया कटनी में पड़ता है। बाकी कान्हा की बात की जाए तो मंडला बालाघाट में, पेंच की बात की जाए तो सिवनी छिंदवाड़ा है, पन्ना पन्ना की बात की जाए तो पन्ना क्षेत्र में पड़ता है। तो इन सभी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित में से कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का अनमोल रत्न कौन सा है? ऑप्शन है सारस, मगरमच्छ, बारहसिंगा और सिंह। तो ये बारहसिंगा है, बारहसिंगा नहीं है। ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा बारहसिंगा, क्योंकि जो बारहसिंगा के लिए जाना जाता है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, तो उसी का जो है एक अनमोल रत्न है, और जिसका जो है वो शुभंकर भी कौन है? बारहसिंगा है। मध्य प्रदेश का ये पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी स्थापना 1955 में हुई थी और टाइगर रिजर्व में 1973 में जो है इसको शामिल किया गया था।
नेक्स्ट है यहाँ पर फाग किस क्षेत्र का लोकप्रिय लोक गायन है? ऑप्शन है बुंदेलखंड, निमाड़, मालवा, चित्रकूट। तो इसका आंसर हो जाएगा निमाड़ क्षेत्र का जो है ये लोकप्रिय लोक गायन गीत है। नेक्स्ट है यहाँ पर पारसिली कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन है काली सिंध, बेतवा, बनास, माही। पारसिली दरअसल जो है ये बनास नदी के किनारे स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, इसीलिए मैंने इसको शामिल किया गया है। तो पारसिली याद रखना, ये बनास नदी के किनारे स्थित है और बनास नदी की बात की जाए तो चंबल की सहायक नदी है। नेक्स्ट है यहाँ पर घाटी गांव अभ्यारण्य ग्वालियर में किस वर्ष स्थापना हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी। तो इसका जो स्थापना वर्ष है तो उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। घाटी गांव अभ्यारण्य ये ग्वालियर में है। तो अभ्यारण्य से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, जो भी इम्पोर्टेंट अभ्यारण्य है तो उनको मैंने कवर किया हुआ है, तो अगर आपने नहीं देखा तब वो भी आप वीडियो जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर निम्नलिखित में से किस जिले में किस जिले से केन नदी निकलती है? ऑप्शन है इंदौर, होशंगाबाद, जबलपुर, अनूपपुर। तो केन नदी जो है ये जबलपुर जिले से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। जबलपुर की बात हुई है तो जबलपुर जो है वो सांस्कृतिक राजधानी के रूप में हम जानते हैं इसको। और बात की जाए तो देखिए केन नदी अगर आपको जबलपुर ना दिया हो, पर्वत दिए हो, तो कौन से? विंध्याचल पर्वत से निकलती है। ओके, विंध्याचल पर्वत से निकलती है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर मध्य प्रदेश के किस जिले में एशिया का सबसे बड़ा सोलर ऊर्जा संयंत्र जो है वो स्थापित किया गया है? तो I hope सभी को पता होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है यहाँ पर जबलपुर, रीवा, सतना, भोपाल। तो रीवा जिले में जो है ये स्थापित किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बी ऑप्शन। रीवा की बात की जाए तो रीवा को वाइट टाइगर लैंड के नाम से जानते हैं, land of white tiger. Okay, और यहीं पर जो है मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जिसे हम चचाई जलप्रपात के नाम से जानते हैं, जो कि किस पर है? बेहड़ नदी पर है, बेहड़ नदी पर है। नेक्स्ट है यहाँ पर भर्तृहरि लोक कथा का पाठ निम्न में से किस क्षेत्र में होता है? ऑप्शन है बुंदेलखंड, निमाड़, मालवा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा मालवा क्षेत्र में जो है भर्तृहरि लोक कथा का पाठ होता है। भर्तृहरि की बात की जाए गुफाएं उज्जैन जिले में पड़ती हैं। और मालवा की यहाँ पर बात हुई है तो मालवा का निर्माण जो है वो लावा से हुआ है, जो काली मिट्टी पाई जाती है पूरे क्षेत्र में। और मालवा की गंगा जो है वो क्षिप्रा नदी को कहते हैं। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर सतना में आमतौर पर बोली जाने वाली बोली कौन सी है, यानी कौन सी भाषा बोली जाती है? ऑप्शन है यहाँ पर उर्दू, बघेली, मैथिली, उड़िया। तो सतना जो बात की जाए तो इसमें बघेली गाय बोली बोली जाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन।
नेक्स्ट है यहाँ पर भारत भवन में कितने वर्ग हैं? ऑप्शन है पाँच, छः, सात, आठ। तो भारत भवन में जो है वो छः वर्ग हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। भारत भवन जो है ये भोपाल में स्थित है। ओके, भोपाल में स्थित है। जो ये जो है वो तीन फरवरी के करीबन जो है वो 1982 में जो है इसकी स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना जो है वो इंदिरा गांधी द्वारा की गई थी। वास्तुकार आपसे पूछ लिया जाए तो वास्तुकार जो है वो चार्ल्स कोरिया है, चार्ल्स कोरिया द्वारा जो है वो इसका वास्तुकार है। नेक्स्ट है यहाँ पर रानी दुर्गावती संग्रहालय किस नगर में स्थित है? ऑप्शन है मंदसौर, भोपाल, खरगोन, जबलपुर। तो इसका आंसर हो जाएगा जबलपुर में है रानी दुर्गावती संग्रहालय। याद रखना है आपको, समाधि भी वहीं पर भी है और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में हम जानते हैं जबलपुर को। जो मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट जो मुख्य पीठ है 1946 में जो है स्थापित हुआ था, तो ये जबलपुर में ही स्थापित हुआ था। नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है और साक्षरता दर जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो मध्य प्रदेश में जबलपुर ज़िले की है। नेक्स्ट है यहाँ पर मध्य प्रदेश के कुटीर एवं ग्रामोद्योग के कैबिनेट मंत्री कौन हैं? ऑप्शन है श्री गोपाल भार्गव, श्री जगदीश देवड़ा, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा श्री गोपाल भार्गव जो हैं ये कुटीर एवं ग्रामोद्योग के कैबिनेट मंत्री हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। देखिए बहुत सारे अभी कैबिनेट मंत्री जो है वो बने नहीं हैं, जैसे कि बात की जाए तो राजस्व की नहीं है और भी हैं, ह्यूमन मिनिस्ट्री की बात की जाए तो मैं जो कैबिनेट मिनिस्ट्री है मध्य प्रदेश की, तो उनके जितने भी मंत्री हैं उनको आपको याद रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए बाकी नरोत्तम, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा आपको पता होगा गृह मंत्रालय इनके पास है। जगदीश देवड़ा की बात की जाए तो वाणिज्य कर जो विभाग है इन्हीं के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है यहाँ पर बुरहानपुर जिला किस साल स्थापित किया गया था? ऑप्शन है 2006, 2002, 2003, 2004। तो इसे जो है वो 2003 को जो है वो स्थापित किया गया था। बुरहानपुर जिला जो है वो सबसे बात की जाए तो दक्षिणी जिला है, दक्षिण का प्रवेश द्वार कहा जाता है मध्य प्रदेश में इसको, और ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। आसीरगढ़ का किला भी यहीं पर स्थित है, इम्पोर्टेंट है वेरी वेरी। और मुमताज की कब्र जो है वो सबसे पहले यहीं पर दफनाई गई थी, उसके बाद जो है वो ताजमहल ले गए थे। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर मूल रूप से खजुराहो में कितने मंदिर थे? अब तो बहुत कम हो गए हैं, जब शुरुआत में मूल रूप से कितने मंदिर थे? ऑप्शन है छियासी, पिचासी, सतासी, अठासी। तो आपको याद रखना है पिचासी जो है वो मंदिर थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ओके, तो ये मैं जो है वो ऑप्शन दिए थे, ये क्वेश्चन दरअसल vyamam के एग्जाम में किसी एग्जाम में पूछा गया था, तो उसमें जो है वो पिचासी दिया हुआ था, तो आपको पिचासी ही लगाना है।
नेक्स्ट है यहाँ पर रीवा पन्ना का पठार और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर बिंद पठार, सतपुड़ा पठार, मालवा का पठार, बंदर का पठार। तो इसे जो है वो बिंद पठार के नाम से भी जाना जाता है, रीवा पन्ना का पठार। तो इधर जो है वो रीवा पन्ना का पठार है, याद रखना। ये मालवा का है, ये बुंदेलखंड का आता है, इधर जो है वो बघेलखंड का है। ओके, तो इन सभी को याद रखना। ये नर्मदा सोन घाटी है। तो ये थे ट्वेंटी क्वेश्चन, आई होप आपके ऑलमोस्ट सही होंगे। तो अपने कितने सही निकले कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंडों के साथ शेयर ज़रूर कर दिया करें अपने फ्रेंड, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में एक बेल आइकन बन के आएगी, उस पर भी क्लिक कर लीजिएगा, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ओके, तो अपनी अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिएगा। एजुकेशन चैनल तो लोगों ने बहुत खोल के बैठे हैं, लेकिन पढ़ाई जो है वो बहुत ही कम आपको देखने को मिलेंगी। तो कृपया करके अपनी पढ़ाई पे ध्यान दें, क्योंकि आप पढ़ोगे तभी आपका सिलेक्शन होगा और तभी आने वाली लाइफ जो है आपकी जो है वो अच्छी रहेगी, आपके सपने साकार होंगे। तो मोस्टली जो आपके काम आने वाली चीज़ है वो आपकी पढ़ाई है, तो पढ़ाई पर ध्यान दें। ओके, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.